हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की, और वो टॉपिक है economic survey, जिसे हिंदी में हम लोग कहते हैं आर्थिक सर्वेक्षण, आर्थिक सर्वे भी कहा जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। इससे क्वेश्चन कई सारे बनते हैं, प्रीलिम्स में भी, मेंस में भी। मैं बात कर रहा हूँ यूपीएससी और पीसीएस के एग्जाम के बारे में। तो आखिर economic survey होता क्या है, कौन बनाता है इसे, इसमें क्या बातें होती हैं, क्या इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, इन सब की बात इसमें करेंगे हम लोग। तो निश्चित तौर पे वीडियो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। और एक बात बताऊं आपको मैं कि ये जो वीडियो का जो स्लाइड्स हैं यहाँ पर वो इंग्लिश मीडियम में है, बट जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हैं वो वरी ना होंगे, उनको इसका पीडीएफ जो है वो हिंदी वालों को भी इंग्लिश वालों दोनों को भी पीडीएफ जो है मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वो हम लोग यहाँ डिस्क्रिप्शन में अपने चैनल पे दे देंगे, वहाँ से आप जा करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। तो बात करते हैं economic survey यानी आर्थिक सर्वेक्षण की। क्या है economic survey? अगर सरल भाषा में मैं कहूँ ना तो दो बड़े इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है गवर्नमेंट के, एक को कहते हैं बजट, दूसरे को कहते हैं economic survey. तो बजट का अलग से वीडियो है हमारे, कई सारे वीडियो बजट पे हैं। तो बजट जो है वो बेसिकली गवर्नमेंट का सिलेबस है, जो गवर्नमेंट को करना है, जो गवर्नमेंट बताती है कि हम ये काम करेंगे, यहाँ यहाँ से पैसे आएंगे, इतने इतने यहाँ हम खर्चा करेंगे, ऑल रिसीट्स ऑल एक्सपेंडिचर। तो कह सकते हैं बजट जो है क्या है, वो एक सिलेबस है जिसके अकॉर्डिंगली गवर्नमेंट को अपकमिंग फाइनेंशियल ईयर में काम करना होता है। जबकि economic survey जो है वो गवर्नमेंट का रिपोर्ट कार्ड है, पिछले साल के परफॉर्मेंस का रिपोर्ट कार्ड है। जैसे आप लोग एग्जाम देते हैं स्कूल्स में जनरली होता था, रिपोर्ट कार्ड मिलता था, उसमें दिखा होता था कि आपने किस सब्जेक्ट में क्या परफॉर्म किया है, कहाँ आपने अच्छा किया है, कहाँ आपने अच्छा नहीं किया है, किन सेक्टर्स को, किन सब्जेक्ट को और बेहतर करने की आवश्यकता है। कहीं कीप इट अप लिखा होगा, कहीं हार्ड वर्क लिखा होगा, बहुत सारी चीज़ें रिमार्क्स में लिखे होते थे। सिमिलरली जो हमारा ये economic survey है, ये भी एक रिपोर्ट कार्ड है गवर्नमेंट के परफॉर्मेंस का, गवर्नमेंट के काम का, गवर्नमेंट ने क्या-क्या किया है, गवर्नमेंट ने कैसे कैसे अचीव किया है, क्या-क्या चैलेंजेस गवर्नमेंट के पास है। और एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जिस पे हम यकीन कर सकते हैं, बड़ा ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट होता है जो कि सारे indian economy के स्टेटस को, indian economy के सिचुएशन को हमें बताता है कि हमारा कहाँ बेहतर है, कहाँ हमारा बेहतर नहीं है और कैसे हमें इन चीज़ों को और बेहतर कर सकते हैं, है ना।
अब बात करते हैं कि आखिर economic survey बनाता कौन है, economic survey कौन बनाता है। तो देखो, इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कई सारे मिनिस्ट्री होती है, उसी में एक मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, सुना होगा नाम आप लोगों ने, जिसे हिंदी में कहते हैं वित्त मंत्रालय। और सभी मिनिस्ट्री में कई सारे डिपार्टमेंट होते हैं, विभाग होते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में जनरली हमारे पास सिक्स डिपार्टमेंट है, सिक्स डिपार्टमेंट है। एक है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, राजस्व विभाग, जो सारे पैसे आते हैं उसका हिसाब किताब करता है। दूसरा है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, व्यय विभाग, जो सारे खर्चे का हिसाब किताब करता है। तीसरा है डिपार्टमेंट ऑफ फिनेंशियल सर्विसेज, वित्तीय सेवाओं का विभाग, जो सारे वित्तीय सेवाएं, फिनेंशियल सर्विसेज जो गवर्नमेंट को होती है उन सब का काम करता है। चौथा है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, आर्थिक मामलों का विभाग, जो जितने भी गवर्नमेंट के इकोनॉमिक चीजें होती हैं, इश्यूज होते हैं, उन सब का डिपार्टमेंट है ये। चौथा, पांचवा है DIPAM, department of public, department of assets and public, sorry, department of investment and public assets management, Hindi में कहते हैं निवेश एवं लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग, है ना। ये जो डिपार्टमेंट है, यही डिपार्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट यानी कि विनिवेश वगैरह की बात करता है, यही डिपार्टमेंट है। कितना गवर्नमेंट को, किस सेक्टर को, किस कंपनी को डिसइन्वेस्टमेंट करना है, विनिवेश करना है, वो यही डिपार्टमेंट करता है। और छठा एक डिपार्टमेंट नया आया है जो कि लेटेस्ट है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज, लोक उपक्रमों का विभाग, जो सरकारी कंपनियां हैं उसके बारे में ये देखता है। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के कई सारी कंपनियां होती, कैटेगरी हैं, महारत्ना, नवरत्ना, मिनीरत्ना, सब सुना होगा आप लोगों ने। सो उन सब के बारे में ये डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस देखता है। तो ये छह डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, वित्त मंत्रालय में। इसी में जो ये डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, इसके अंदर कई सारे डिवीजन हैं, इसके अंदर डिवीजन कई सारे से हैं। उसी में एक डिवीजन है इकोनॉमिक डिवीजन, आर्थिक विभाग, और यही डिवीजन जो है economic survey जो है वो बनाता है। इकोनॉमिक डिवीजन जो है वो ये आपका आर्थिक विभाग जो है economic survey बनाता है। इसी में एक डिवीजन है बजट डिवीजन, जो बनाता है बजट भी। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर है, यही बनाता है economic survey, यही बनाता है बजट, ये सारे डॉक्यूमेंट यही रिलीज करता है, है ना। और उसमें डिपार्टमेंट बने, डिवीजन बने हुए जो करता है। तो आप जान गए कि ये कौन बनाता है। और ये जो है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर होते हैं, मुख्य आर्थिक सलाहकार होते हैं देश के, उनके गाइडलाइन में, उनके गाइडेंस में, उनके निर्देशन में ये बनाया जाता है economic survey. ठीक है, तो आप जान गए economic survey कौन बनाता है और किसके गाइडेंस में economic survey बनता है। अब बात करते हैं कि economic survey कुछ बैकग्राउंड क्या है। तो पहली बार इंडिया में economic survey जो है 1950-51 में शुरू हुआ था।
और 1964 से पहले तक ये बजट के साथ ही एक डॉक्यूमेंट के रूप में इंक्लोज होके आता था 1964 से पहले तक। लेकिन 1964 के बाद से इसको बजट से अलग कर दिया गया, डिलिंक्ड कर दिया गया, हटा दिया गया बजट से। और अब जो है जनरली जो है Economic Survey एक दिन पहले, बजट जब प्रेजेंट होता है उस एक दिन पहले, मान लो बजट अगर 1 फरवरी को आ रहा है तो प्रैक्टिस में यह कि 31 जनवरी को आपका क्या आ जाएगा, Economic Survey आ जाएगा। क्यों? रिजल्ट पहले आता है और अगले क्लास का सिलेबस बाद में आता है। आप भी जानते हैं, स्कूल में पढ़े हुए रिजल्ट आज मिला रिपोर्ट कार्ड और कल आप फिर नया सिलेबस मिल जाएगा कि अब जिस क्लास से जिस क्लास में जा रहे हैं उसका सिलेबस मिलेगा। तो बजट से पहले ही Economic Survey एक दिन पहले आ जाता है। अगर हॉलिडे वगैरह हो तो एक आध दिन चेंज हो जाता है, लेकिन जनरली एक दिन पहले आता है। सो ये एक दिन पहले आता है, ध्यान रखिएगा। बजट जो है, ध्यान रखिएगा, वो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है। बजट के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 112 में लिखा गया है, लेकिन Economic Survey के बारे में कहीं मेंशन नहीं है। सो Economic Survey जो है एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल, नॉन स्टैट्यूटरी और नॉन ऑब्लिगेटरी डॉक्यूमेंट है, यानी संविधानेतर है और संविधिक भी नहीं है, इसका कोई लीगल औचित्य भी नहीं है और ऑब्लिगेटरी भी नहीं है, यानी इसको बनाना, इसको जारी करना, कई बार ऐसे हुए हैं Economic Survey नहीं आता है। लेकिन बजट जो है कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट है और कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है आर्टिकल 112 में। सो बजट जो है कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है, संवैधानिक दायित्व है सरकार का कि बजट को प्रेजेंट करना ही करना है, नहीं तो संवैधानिक संकट उत्पन्न हो जाएंगे। लेकिन आर्थिक सर्वे को प्रेजेंट करें या ना करें ये कोई जरूरी नहीं है। ठीक है, तो आप जान गए इसका बैकग्राउंड क्या है और ये किस टाइप का डॉक्यूमेंट है। ओके, अगली बात है व्हेन प्रेजेंटेड। बताया मैंने कि बजट से एक दिन पहले आता है, लेकिन जैसे बजट जो है ना वो प्रेजेंट होता है पार्लियामेंट में, लोकसभा में जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं या होती हैं वो पूरा बजट के स्पीच को देती हैं एक घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे में। सारे डॉक्यूमेंट वहां पढ़ा जाता है, सारे नहीं मतलब उसका जिस्ट जो है, समरी जो है वो। लेकिन Economic Survey जो है वो टेबल्ड होता है। Economic Survey को स्पीच के रूप में वहां पर कोई करता नहीं है। Economic Survey बजट से एक दिन पहले आता है और tabled by the finance minister in parliament in both the houses, Lok Sabha and Rajya Sabha दोनों में होता है। और इसके बारे में जो ब्रीफ जो है वो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो मुख्य आर्थिक सलाहकार होते हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Economic Survey के बारे में जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो बता देते हैं कि हाँ भाई Economic Survey में ये चीज़ें हैं, ये indian economy का स्टेटस है, ये चैलेंजेज हैं, ये पॉसिबिलिटी है, ये अपॉर्चुनिटीज़ है। सो आप जान गए कि प्रेजेंट कैसे होता है, बजट की तरह नहीं होता है, लेकिन टेबल्ड किया जाता है, रखा जाता है, यानी जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज हैं उनको जानते हैं और इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो इकोनॉमिक एडवाइजर है, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दुनिया देश को लोगों को बताते हैं। अब बात करते हैं कि आखिर economic survey में होता क्या है, इसका सब्जेक्ट क्या है। तो मैंने पहले ही कह दिया सब कुछ, लेकिन फिर एक बार ब्रीफ कर देता हूं उसको कि economic survey जो है गवर्नमेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो indian economy के बारे में सब कुछ बताती है, क्या स्टेटस है, क्या चैलेंजेज है और क्या भविष्य के कुछ उम्मीदें हैं और जो चैलेंजेज है उनको हम कैसे दूर करेंगे, ये सब चीज़ें बातें इसमें होती है। It is an important current status, current state of economy जो कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर प्रेजेंट करते हैं। Review of the development of the economy, जो हमारा प्रीवियस ईयर में इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ है, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, उसके बारे में रिव्यू देता है कि हमने ये काम किया, ये भी अचीव किया है। और साथ साथ review of the performance of major schemes, जो भी स्कीम्स हैं, चाहे मनरेगा हो, चाहे पीएम किसान हो, चाहे डीबीटी हो, कई सारे स्कीम्स हैं गवर्नमेंट के, उन सभी सब के बारे में नहीं, जो इंपॉर्टेंट स्कीम जिनमें कुछ अचीवमेंट है, कुछ चैलेंजेज है, उनके परफॉर्मेंस के बारे में वो कैसा चल रहा है, कितना उसमें अचीव किया हमने, कितना उसमें प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करेंगे फ्यूचर में, ये सब चीज़ें इसमें मेंशन किया जाता है। जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, इकोनॉमिक पॉलिसी खासकर, not the political policy, not the foreign policy, economic policy, जो आर्थिक नीतियां हैं उसके बारे में भी बताया जाता है इसमें। Information about challenges and problems existing in the economy, क्या प्रॉब्लम्स है, क्या चैलेंजेस है इकोनॉमी, क्या चुनौतियां हैं, इन सब के बारे में ये economic survey हमें बताता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और साथ साथ उन चैलेंजेस का, उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी बताता है कि हम कैसे इन चैलेंजेस पे, प्रॉब्लम्स पे आने वाले वर्षों में, आने वाले ईयर्स में हम कैसे इसको ठीक करें, है ना। Light on the prospects of the economy, मतलब ओवरऑल इकोनॉमी पे प्रकाश डालता है कि indian economy किस कंडीशन में है। और इसी के बेस पर जिनमें चीज़ें कही गई होती हैं पहले, बजट डिवीजन जो है वो चीज़ें प्रिपेयर भी करता है। यानी economic survey के जो चैलेंजेज हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो इसके आने वाले वर्षों में जो संभावनाएं दिखाता है, उसके बेस पे बजट भी चीज़ें उसको इंक्लूड किया जाता है, है ना। तो economic survey कह सकते हैं देश का एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो कि गवर्नमेंट के परफॉर्मेंस का रिपोर्ट कार्ड है, जो कि बताता है कि गवर्नमेंट ने क्या अचीव किया है, गवर्नमेंट में और क्या-क्या पॉलिसी में, प्रोग्राम में, स्कीम में क्या प्रॉब्लम रहे हैं और उनको कैसे और बेटर कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को बताने वाला डॉक्यूमेंट को हम लोग economic survey या आर्थिक सर्वेक्षण कहते हैं। हर साल ये आता है, ध्यान रखिए, कई बार ब्रेक हुए हैं। अब मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका economic survey पे जो बेसिक्स था वो डेफिनेटली क्लियर हो गया होगा। सो, इस वीडियो में इतनी ही बात की है हमने। अगले वीडियो में फिर किसी और टॉपिक की बात होगी ऐसे। So thank you, thank you for watching this video, thank you.